हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Nehaatanwar और आपका Nehaatanwar designs में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे Designer blause, तो उसका हम कुछ देख लेते हैं कैसे हम उसको बनाएंगे। तो आपको मैं बना के दिखा देती हूँ। हम उसका रखेंगे बोट नेक, इस तरह से हम बोट नेक बनाएंगे। और मेरे पास जो ब्लाउज है उसमें साइड में पट्टी है, तो उस पट्टी को मैंने कट कर लिया है। तो उसको दोनों पट्टियों को ऐसे लगा के हम उसमें मोती वगैरह लगाएंगे, मोती लगा सकते हैं, बटन लगा सकते हैं, लेकिन हम यहाँ लगाएंगे पोटली बटन्स। तो चलिए दिखाती हूँ मैं आपको वो पट्टी। ये पट्टी है, साइड से मैंने इसको कट कर लिया, आप समझ गए होंगे कैसा फैब्रिक है ये। और इसमें हमने लाइनिंग यूज़ की है। और इसकी पट्टियों को मेरे को नीचे नहीं लगाना था, थोड़ा सा अलग हमने डिज़ाइन लेना था, तो इसलिए मैंने इसको साइड से कट कर लिया। आप देखिए ये बोट नेक मैंने कट किया है और इस तरह से सिलाई लगा के हम इसको पलट देंगे, जो हमारी लाइनिंग है उससे। उसके बाद जब हम इसको पलट देंगे तो जो हमने पट्टियां कट की हैं उनको हम कुछ इस तरह से लगाएंगे, यानी कि जो साइड में हमने थोड़ा सा फैब्रिक छोड़ा हुआ है उस वो मुड़ाई में आ जाएगा, तो ये एक लेस बन जाएगी। तो इस तरह से हम इस पट्टी को यूज़ कर सकते हैं। इस पट्टी को क्या, अगर आपके पास कोई ऐसी सूट वगैरह में भी पट्टी है तो उसको एज ए लेस आप यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से लुक आएगा कुछ। ये देखिए मैंने पलट लिया है पीछे का हिस्सा नीचे और गले पर से सेंटर जो है पॉइंट हम उसको मार्क कर देंगे। और इस तरह से पहले हम पहले वाली पट्टी को लगा लेंगे, आगे से जो पतली करनी है उसको मोड़ते हुए, और दूसरी हम बाद में लगाएंगे। पहले हमने पहली लगाई और पोटली बटन मैंने दो लगा लिए हैं। मैं एक बार बता देती हूँ आपको कैसे बनाते हैं। तो ये मैंने थर्माकोल बॉल्स ली हैं और उसको अंदर फैब्रिक में इस तरह से कर लिया है। आप चाहें तो इससे धा, सुई धागे से भी नोट डाल सकते हैं। और इस तरह से मैंने इसमें नोट नहीं डाली, सीधा लपेट के और इस पर <clears throat> machine चला दी है। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। अगर ऐसे आपसे नहीं बैठ रहा है तो आप क्या करेंगे, सुई धागे की हेल्प से इसमें गांठ लगा लेंगे और इस तरह से आप इसको पास-पास रखते हुए सेट करते जाएंगे। आप पास-पास भी लगा सकते हैं। मैंने ये देखिए इस तरह से इनको लगा लिया है। और इसको दबाने के लिए अब मैं ऊपर से लेस लगा दूंगी जो हमने पट्टी कट की थी, तो हमारे अंदर दब जाएंगे। तो ये देखिए इसका फाइनल लुक कुछ इस तरह से आएगा। तो ये पोटली बटन्स आप फ्रंट में भी नेक आप अगर बना सकते हैं, लेकिन ये मैंने बनाया है बैक में। आप कुर्ती में भी ये ट्राई कर सकते हैं। आप ये देखिए मैंने <clears throat> बाजू में उस तरह नहीं लगाते हुए, पट्टी को सीधे न लगाते हुए यही डिज़ाइन मैंने बाजू पे भी दे दिया है।
थोड़ा सा इसको अलग दिखाने के लिए हमने बाजू पे भी सेम डिज़ाइन बनाया है। और अब देखिए इस तरह से पलट, इस तरह से मोड़ते हुए किनारी को हम इसमें एक चीज़ और ऐड करेंगे। ये इस तरह से पाइपिंग है पतली, इसको बीच में रखते हुए, मेन फैब्रिक और लाइनिंग के बीच में रखते हुए हम इस तरह से सिलाई लगा लेंगे ताकि जो हमारी आ, हमने पाइपिंग लगाई है वो चुभे ना। तो इस तरह से देखिए मैंने पहले से रेडी करके रखी है एक बाजू। तो ये देखिए ये बिल्कुल फिनिशिंग के साथ लग गई है और इसका लुक भी बेहतरीन आया है। तो ये हमारी स्लीव्स भी रेडी हो गई है। तो इस तरह से आप डिज़ाइनर लुक दे सकते हैं अपनी स्लीव्स को और बैक में अपने नेक को। तो ये था आज का वीडियो। आ, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए फाइनल लुक अब ब्लाउज़ का। कैसा लगा वीडियो, कैसा लगा डिज़ाइन, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।